दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे New Criticism को। सबसे पहले आप इस प्रैक्टिकल की तरफ ध्यान दीजिए। स्क्रीन पर दो लाइंस मैं आपको दिखा रहा हूँ। How wonderful is death, death and his brother sleep. अब आप अपने अकॉर्डिंग, अपने मूड के अकॉर्डिंग, अपने Emotions के अकॉर्डिंग इन लाइंस का मीनिंग निकाल सकते हैं, जो भी आप चाहें। चाहे वो मीनिंग इस लाइन को लिखने वाले ऑथर से मैच करता हो चाहे नहीं करता हो, ये जो टेक्स्ट है ये सफिशिएंट है। लेकिन आपको एक बात बता दूं, अगर इस समय, जिस समय आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप सैड हैं तो आप ज़रूर डेथ के बारे में नेगेटिव तरह से सोचेंगे। लेकिन अगर आप पॉजिटिव हैं, आप खुश हैं अपनी ज़िंदगी में, सब कुछ अच्छा चल रहा है, तो आप सोचेंगे क्या लिखा है ये, how wonderful is death, इसका तो कोई मतलब ही नहीं बनता। दोनों ही शर्तों में टेक्स्ट काफ़ी है आपको एक मीनिंग देने के लिए, चाहे नेगेटिव मीनिंग है चाहे पॉजिटिव मीनिंग है। इसी बात को New Criticism हाईलाइट करता है। 1920s के टाइम पर खास तौर पर अमेरिका में ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ, एक फॉर्मलिस्ट मूवमेंट जो कि फॉर्म्स पर ध्यान देता है कि लिटरेचर में पोइट्री हो चाहे वो नोवेल हो, कोई भी टेक्स्ट हो, वो सेल्फ कंटेन मीनिंग रखता है और कुछ उसमें हिडन भी रहता है, आप उसे पूरी तरह से पैराफ्रेज नहीं कर सकते। अब लेकिन कुछ लोग इसके अपोज भी जाते हैं, वो बोलते हैं कि टेक्स्ट का मीनिंग समझने के लिए हमें हिस्ट्री पढ़ना ज़रूरी है, टेक्स्ट की ऑथर के बारे में जानना ज़रूरी है। ये लोग हैं न्यू एरिस्टोटेलियन स्कूल के लोग, इन्हें शिकागो स्कूल ऑफ Critics भी कहा जाता है। अब अगर कोई आपसे पूछे कि New Criticism किसके अपोज में आया था, तो इसका आंसर है Impressionistic Criticism. Impressionistic Criticism क्या होता है? ये एक इमोशनल इफेक्ट क्रिएट करता है, एक एटमॉस्फेरिक इफेक्ट, जिसमें हम टेक्स्ट के एटमॉस्फेयर पर ध्यान देते हैं, उसकी क्लोज एनालिसिस पर ध्यान नहीं देते। लेकिन New Criticism जो है ये क्लोज रीडिंग पर ध्यान देता है लिटरेरी टेक्स्ट के, और इसे सपोर्ट करते हैं T.S.Eliot, Thomas Stearns Eliot. उन्होंने एक मेथड का जिक्र किया, लेमन स्क्वीज मेथड, जिसमें क्या होता है कि आपको किसी भी पोम के, किसी भी पोइट्री के स्टैंजास को लाइन बाय लाइन एनालाइज करना है, बिना ये जाने कि उसका ऑथर कौन है।
और ऐसा ही एक एक्सपेरिमेंट किया था आई ए रिचर्ड्स ने, Ivor Armstrong Richard, the father of new criticism. इनकी एक बुक आई थी Practical Criticism 1929 में, जिसमें इन्होंने डिस्क्राइब किया है अपने एक एक्सपेरिमेंट को, जिसमें इन्होंने कुछ अंडर ग्रेजुएट बच्चों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ एक एक्सपेरिमेंट किया। इन्होंने उन स्टूडेंट्स को एक पोइट्री दी और ये बिल्कुल नहीं बताया कि इसका राइटर कौन है, इसका ऑथर कौन है, और सभी स्टूडेंट्स ने अपने अपने रिस्पॉन्सेस उन्हें सबमिट करे, जिन्हें बोलते हैं स्टॉक रिस्पॉन्सेस। नेट में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। बेसिकली सबसे पहले New Criticism जो ये टर्म है ये कॉइन हुआ 1941 में। जॉन क्रो रैंसम की एक बुक थी the New Criticism करके, उससे ये टाइटल सामने आया। अब मैं आपको Mnemonic तरह से इसके राइटर्स के बारे में बताऊंगा, आप याद कर लीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा W I C F. W का मतलब है विलियम एम्पसन, आई का मतलब है आइवर आर्मस्ट्रॉन्ग रिचर्ड्स, सी का मतलब है क्लिनिथ ब्रुक्स, एफ का मतलब है F R Leavis, R A J R, आप इसे चाहे तो राज आर करके भी याद कर सकते हैं। आर का मतलब है आर पी ब्लैकमोर, ए का मतलब है एलन टेट, जे का मतलब है जॉन क्रो रैंसम। 1941 का इनका New Criticism का जो बुक है वहाँ से ये नेम ड्राइव हुआ है, जैसा कि मैंने आपको बताया। और लास्ट है हमारे पास फिर से आर, जिसका मतलब है रॉबर्ट पेन वॉरेन। और फिर आता है डब्ल्यू बी। डब्ल्यू बी का मतलब है William N Beardsley. William, William का पूरा नाम है विलियम कर्ट्स विमसेट और बियर्सले है मुनरो बियर्सले। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने सिर्फ New Criticism का इंट्रो कवर किया है, अभी भी बहुत कुछ आपको बताना है। तो आने वाली वीडियो में हम New Criticism के कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करेंगे, थ्योरीज को डिस्कस करेंगे। आप ज़रूर बताइए कि आप क्या सोचते हैं इस थ्योरी के बारे में। इसको आप अपने माइंड में एनालाइज करिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।